हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी दवा के बारे में बताऊंगा जो दवा सबसे ज़्यादा डॉक्टर रिकमेंड करते हैं और मार्केट में भी ये दवा सबसे ज़्यादा बिकती है। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा, इसका नाम है becozyme C forte tablet. Becozyme C forte tablet को किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है, कैसे इसे यूज़ करना होता है, कितने दिनों तक इसे लेना होगा और क्या इसके नुकसान देखने को मिलते हैं। साथ साथ हम ये भी जानेंगे क्यों डॉक्टर सबसे ज़्यादा रिकमेंड करते हैं और क्यों ये दवा सबसे ज़्यादा मार्केट में बिकती है। ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर सको। Becozyme C forte tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है। यह एक स्ट्रिप की पैकिंग में आता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे। इस एक स्ट्रिप में पंद्रह टैबलेट होती हैं और इस पंद्रह टैबलेट का जो प्राइस है वो है तीस रुपये, यानी थर्टी रुपीज़ ओनली। इसकी एक टैबलेट लगभग दो रुपये की मिलती है। कंपनी इसे बनाती है बायर फार्मास्यूटिकल्स और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है। इसमें होता है vitamin B complex, vitamin C, biotin, calcium, cyanocobalamin and nicotinamide. इन दवाओं को मिलाकर इसे तैयार किया गया है और ये जो दवा है आपको हर मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से बिना प्रिस्क्रिप्शन के मिल जाती है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसे किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है। देखिए, जिन लोगों के शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी, थकावट महसूस होती है, ऐसी कंडीशन में इसे दिया जाता है। या फिर किसी को कमजोरी की वजह से बहुत ज़्यादा चक्कर आते हैं तो ऐसी कंडीशन में भी दिया जाता है। या फिर किसी के शरीर में खून की कमी हो तो खून की कमी को पूरा करने के लिए भी इसे दिया जाता है। या फिर किसी के शरीर में कैल्शियम की कमी हो तो कैल्शियम की कमी को भी पूरा करता है। साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, जिन लोगों के शरीर में विटामिन सी की कमी होती है तो विटामिन सी की कमी को पूरा करने के लिए इसे दिया जाता है। या फिर किसी के शरीर में एनर्जी की कमी रहती है, थकावट सी महसूस होती है हमेशा, तो एनर्जी को ये बूस्ट करता है। या फिर किसी के शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत वीक हो गई है तो उसे मजबूत करने के लिए इसे दिया जाता है। या फिर किसी के मुंह में बहुत जल्दी छाले हो जाते हैं, बार बार वो छाले से परेशान रहते हैं, या फिर कभी कभार छाले होते हैं, तो ऐसी कंडीशन में अगर मुंह के छाले में से दिया जाए तो उसे भी ये ठीक करता है। चेहरे के लिए भी बहुत अच्छा होता है, चेहरे पे चमक देता है। और जिन लोगों के बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे होते हैं तो बालों को झड़ने से ये रोकता है। और साथ साथ जो लोग जिम जाते हैं उन्हें स्टेमिना की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। वो एक अच्छी बॉडी बनाना चाहते हैं लेकिन ज़्यादा वर्कआउट नहीं कर पाते, थक जाते हैं बहुत जल्दी स्टेमिना की कमी होने के कारण, तो ये स्टेमिना को बूस्ट करता है। अगर जो लोग जिम जाते हैं वो इसे यूज़ करें तो उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा।
इन सारी प्रॉब्लम्स में इसे यूज़ किया जाता है जिसमें इसके ज़बरदस्त बेनिफिट्स देखे जाते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसे यूज़ कैसे करना होता है। देखिए, जो लोग जिम जाते हैं उनके लिए एक टैबलेट सुबह, एक टैबलेट शाम को खाना खाने के बाद लेना होता है। लेकिन जो रेगुलर हेल्थ के लिए लेना चाहते हैं, रेगुलर सप्लीमेंट की तरह लेना चाहते हैं या कमजोरी के लिए लेना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में इस दवा को एक टैबलेट पर डे लेना होता है खाना खाने के बाद, चाहे आप सुबह ले लो चाहे आप शाम को ले लो। और जिन लोगों को मुंह में छाले होते हैं उन्हें भी ये तीन दिन तक सुबह शाम दिया जाता है। तो इस तरीके से इसे यूज़ किया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसे कितने लंबे समय तक हम यूज़ कर सकते हैं। जो इसका कोर्स है वो एक से दो महीने का है। तो अगर आप एक से दो महीने तक यूज़ कर लेते हो तो आपके शरीर में कोई भी कमजोरी, थकावट, वीकनेस, कैल्शियम की कमी, खून की कमी कुछ भी नहीं रहेगी, सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो दवा है क्यों डॉक्टर सबसे ज़्यादा रिकमेंड करते हैं और क्यों ये लोग मार्केट में बहुत ही आसानी से सबसे ज़्यादा परचेस करते हैं। देखिए, ये जो दवा है सिर्फ दो रुपये की एक टैबलेट आपको पड़ती है, यानी कि लगभग पंद्रह दिन की दवा तीस रुपये में आपको हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाती है। और इस दवा का रिजल्ट भी बहुत अच्छा है, यानी कि ये सस्ता और बहुत ही अच्छा है, इसीलिए ये मार्केट में सबसे ज़्यादा बिकता है और डॉक्टर भी सबसे ज़्यादा इसे रिकमेंड इसीलिए करते हैं क्योंकि ये जो दवा है सस्ती मिल जाती है, लोगों को ख़रीदने में आसानी होती है। अब हम जानते हैं कि इस दवा को लेने से क्या नुकसान देखने को मिल सकते हैं। देखिए, इससे कोई ख़ास नुकसान देखने को नहीं मिलता है, लेकिन मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं आपको इसके साइड इफ़ेक्ट ज़रूर बताऊं। जब आप इस दवा को लेते हो और लेने के बाद आपको शरीर पर चकत्ते पड़ने लगे, खुजली होने लगे, तो ऐसी कंडीशन में आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या फिर आपको पतले दस्त होने लगे तो भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। या आपका मुंह बहुत ज़्यादा सूखने लगे, बार बार प्यास लगने लगे, तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हैं कि आपको ये सूट नहीं हो रहा। कई लोगों के पेट में भी दर्द महसूस होता है, तो अगर किसी के पेट में दर्द महसूस हो तो ऐसी कंडीशन में भी इसे आपको समझ लेना चाहिए कि ये सूट नहीं हो रहा है। और जब ये दवा सूट ना हो तो इसे रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, नमस्कार।